हेलो एंड welcome everyone, मैं sachin vishwakarma स्वागत करता हूं आपका आपके अपने फेवरेट प्लेटफॉर्म Krishi Shiksha पर। आज के इस वीडियो में आपके लिए बीएससी एग्रीकल्चर nd semester के principles of organic farming का जो पेपर हुआ है आपका, इसके पेपर का सॉल्यूशन लेकर आया हूं। तो आप लोग फटाफट से अपना आंसर मिला लीजिए। बाकी इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के पास फटाफट से शेयर कर दीजिए ताकि वो लोग भी हमारे साथ जुड़ पाएँ और अपना आंसर मिला पाएँ। पहला क्वेश्चन है, भारत में अराइज यानी अस्थायी पर्यावरण के लिए कृषि नवीनीकरण की स्थापना की गई। तो अराइज की स्थापना जो है उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। इसके बाद है I F O A M में एफ का तात्पर्य क्या है? तो एफ का तात्पर्य होता है फेडरेशन, ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। इसके बाद है जैविक खेती पर राष्ट्रीय परियोजना कब शुरू की गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा जैविक खेती पर राष्ट्रीय जो योजना है परियोजना ये शुरू की गई थी अक्टूबर दो हज़ार चार में, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। इसके बाद है राष्ट्रीय कृषि विज्ञान अकादमी कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय कृषि विज्ञान अकादमी जो है ये नई दिल्ली में स्थित है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है N P N P O F का मुख्यालय कहाँ है? तो ये गाजियाबाद में है। अगला क्वेश्चन है एक किलोग्राम बीज को उपचारित करने हेतु कितने कितने राइजोबियम कल्चर की आवश्यकता होती है? तो ये चालीस ग्राम, ऑप्शन इसका डी करेक्ट होगा। इसके बाद है राइजोबियम ट्राइफोलाई का प्रयोग किया जाता है, तो राइजोबियम ट्राइफोलाई ट्राइफोलाई का प्रयोग बरसीम में किया जाता है। इसके बाद है इनमें से कौन सा फास्फोरस घुलनशील पदार्थ घुलनशील पदार्थ यानी फास्फोरस सॉल्युबलाइजर कौन सा है? तो बैसिलस स्पीसीज, एस्परजिलस और स्यूडोमोनास सभी हो जाएगा, तो उपरोक्त तो सभी इसमें करेक्ट होगा। इसके बाद है ग्लोमस है एक, तो ग्लोमस क्या है? ग्लोमस एक जो है ये फास्फोरस एब्जॉर्बर है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। बाकी आपके इंटोमोलॉजी के पेपर का सॉल्यूशन हो गया है तो फटाक से आपको उसका सॉल्यूशन इसके बाद अपलोड हो जाएगा, और इकोनॉमिक्स का सॉल्यूशन अपलोड हो चुका है तो आप लोग उसे भी जाकर मिला लीजिएगा। इसके बाद है इन इनमें से कौन सा खाद्यान्न फसलों में उपयोग किया जाता है? तो खाद्यान्न फसलों में उपयोग किया जाता है आपका एजोटोबैक्टर, एजोस्पाइरिलम, एजोला, ये सभी प्रयोग किया जाता है, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। ये पेपर जो है नॉर्मल पेपर आया हुआ था, आसान लेवल का था। इसके बाद अगला क्वेश्चन है न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोसिस वायरस का प्रयोग किसके नियंत्रण में किया जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। इसके बाद है फेरोमोन ट्रैप किसके किसके विरुद्ध किया जाता है? तो फेरोमोन ट्रैप का प्रयोग जो है ये किया जाता है केवल लेपिडोप्टेरान के पीछे, तो ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा कि ओनली बी। इसके बाद है केचुआ केचुआ जैविक खेती की भूमिका निभाते हैं, यानी केचुआ जैविक खेती में क्या भूमिका निभाते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका मृदा वातन, सॉइल एयरेशन, ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा। इसके बाद है जैविक खेती में हरी खाद का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा मृदा उर्वरता को बढ़ाने के लिए। इसके बाद है निम्नलिखित में से इनमें से कौन सा जो है प्राकृतिक कीटनाशी है? तो नीम के पत्ते, ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। इसके बाद है इनमें से कौन सा जैव उर्वरक नहीं है? तो जैव उर्वरक जो है ये फफूंदी को शामिल नहीं किया जाता है, फंजाई को, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। इसके बाद है नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए किस तत्व का होना आवश्यक है? तो ऑक्सीजन, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। इसके बाद है इनमें से कौन से जीवाणु अवायवीय तरीके से नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा एजोटोबैक्टर। जो अठारह नंबर क्वेश्चन है इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा क्लास्ट्रीडियम, ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा, एजोटोबैक्टर नहीं होगा। इसके बाद है वैम का पूर्ण रूप है, तो वेस्कुलर और वेस्कुलर माइकोराइजा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। इसके बाद है सांद्रित कार्बनिक खाद का उदाहरण है, तो सांद्रित कार्बनिक खाद का उदाहरण जो है ऑयल केक हो जाएगा खाली, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। इसके बाद है कच्ची हड्डी की खाद में फास्फोरस की मात्रा होती है, तो कच्ची हड्डी की खाद में जो है फास्फोरस की मात्रा बीस से पच्चीस प्रतिशत होती है। इनमें से कौन सा खाद्य तेल खाद्य तेल की खली नहीं है, तो खाने वाली खली जो है नीम केक और केस्टर केक, इन दोनों को खाया नहीं जाता है। लेकिन इसमें जो ऑप्शन के हिसाब से हो सकता है एग्जामिनर जो है जो लगा दे वो सही हो, हो सकता है अरंडी की खली लगा दे, तो ऑप्शन सी इसमें हो सकता है, श्योर नहीं है इसमें क्योंकि दोनों आंसर जो है सही है। इसके बाद है सर्वाधिक नाइट्रोजन, इसके बाद है सर्वाधिक नाइट्रोजन प्रतिशत पाया जाता है, तो ये मूंगफली की खली में पाया जाता है सात दशमलव तीन प्रतिशत। इसके बाद है किस समस्या के बचाव हेतु अच्छी तरह सड़ी हुई गोबर की खाद का प्रयोग करना चाहिए, तो ये जो है पोषक तत्वों के नुकसान के लिए, क्योंकि अच्छी तरह सड़ी हुई गोबर की खाद प्रयोग नहीं करेंगे तो नाइट्रोजन का जो है स्थिरीकरण होने लगता है, सॉरी इमोबिलाइजेशन होने लगता है, तो इसलिए न्यूट्रिएंट लॉस से बचाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट होगा। इसके बाद कंपोस्ट खाद बनाने की नाडी विधि का आविष्कार किसने किया था, तो एन डी पंडारी पांडे ने किया था, ऑप्शन जिसका ए जो है करेक्ट होगा। इसके बाद है इनमें से कौन सा कार्बनिक उर्वरक है, तो कार्बनिक उर्वरक जो है यूरिया होता है। इसके बाद है कार्बनिक हाँ ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर यूरिया ही होगा। इसके बाद है जैविक खेती के संदर्भ में भारत का प्रथम कार्बनिक राज्य जो है ये सिक्किम है। इसके बाद है एजोला है, तो एजोला एक प्रकार का फर्न होता है। इसके बाद दलहनी फसलों में राइजोम कल्चर का इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है, तो बीज उपचार के लिए किया जाता है। फिर इसके बाद है बीजीए का उपयोग किया जाता है, तो बीजीए का उपयोग धान की फसल में होता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है वर्मी कंपोस्ट बनाने के लिए केचुओं की उपयुक्त प्रजाति है, तो इसेनिया फोर्टिडा और यूडिलस यूजिनी ये दोनों हो जाएगा, तो ऑप्शन इसका डी करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों। इसके बाद है सनई का वानस्पतिक नाम है, तो सनई का वानस्पतिक नाम होता है सनेमका क्रोटलेरिया जंसिया। फिर है सेमोप्सिस टेट्रागोनोलोबा का कुल है, तो ये जो है लेग्यूमिनेसी होता है। इसके बाद है अच्छी तरह से अपघटित वर्मी कंपोस्ट तैयार होती है, तो उत्तर हो जाएगा पाँच से छः महीने में। फिर है करंज का वानस्पतिक नाम है, तो करंज का वानस्पतिक नाम होता है आपका पंजामिया ग्लैब ग्लैब्रा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट होगा। इसके बाद वर्मी कंपोस्ट वर्मी कंपोस्ट किससे तैयार होती है, तो वर्मी कंपोस्ट जो है ये केचुआ से तैयार होती है, अर्थवार्म से। फिर है जैविक पोषक तत्वों के संसाधन को सुदृढ़ किया जाता है, तो ये जो है फसल चक्र, कवर क्रॉप और जैव उर्वरक तीनों के द्वारा किया जाता है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा, उपरोक्त तो सभी। इसके बाद है वर्मी कंपोस्ट, कंपोस्ट और गोबर की खाद है, तो ये सभी जो है ये भारी यानी बल्कि ऑर्गेनिक मैन्योर होती हैं, भारी कार्बनिक खाद होती हैं। इसके बाद है गोबर की खाद में नाइट्रोजन प्रतिशतता होती है, तो ये जीरो दशमलव पाँच प्रतिशत होती है। निम्नलिखित में से हरी खाद की फसल कौन सी है, तो सनई और ढैंचा दोनों हो जाएगा, ऑप्शन ए और बी दोनों करेक्ट होगा। इसके बाद है जैविक खेती में इनमें से सामान्यतः किसके प्रयोग से बचा जाता है, तो जैविक खेती में हम जो जो है जीएमओ जेनेटिक मॉडिफाइड जो क्रॉप होती हैं उनसे बचते हैं, उनका प्रयोग नहीं करते हैं। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। इसके बाद है किस राज्य में शून्य बजट प्राकृतिक खेती की शुरुआत की गई? तो आंध्र प्रदेश इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। इसके बाद है कौन सा संगठन जैविक खेती के लिए अंतर्राष्ट्रीय मानक निर्धारित करता है? तो I F O A M, option इसका सी करेक्ट होगा। फिर है जैविक खेती में किस प्रकार की फसलों फसलों को वरीय किया जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा स्वदेशी फसल प्रजातियां जो इंडिजिनस क्रॉप वैरायटी होती हैं, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। इसके बाद है I F O A M का गठन किस वर्ष में हुआ था? तो उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। इसके बाद है जैविक खेती है, तो जैविक खेती जो है एक समग्र दृष्टिकोण होता है, हॉलिस्टिक अप्रोच होता है। फिर है नील हरित शैवाल का जैविक कृषि में किसके स्रोत के रूप में उपयोग किया जाता है? तो नाइट्रोजन के स्रोत के रूप में नील हरित शैवाल का उपयोग किया जाता है। इसके बाद है समन्वित खरपतवार प्रबंधन का जैविक का सिद्धांत जैविक कृषि में क्यों महत्वपूर्ण है? तो ये इसलिए है क्योंकि अनेक रणनीतियों का प्रयोग करके खरपतवार नुकसान को कम करने के लिए किया जाता है। ऑप्शन इसका डी करेक्ट होगा, reducing weed damage using multiple strategy. इसके बाद है जैविक खेती में ट्रैप क्रॉप क्या होती है? तो जैविक खेती में ट्रैप क्रॉप जो है ये कीटों को मुख्य फसल से दूर रखने के लिए प्रयोग की जाती है। डी ऑप्शन करेक्ट है। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा भारी कार्बनिक खाद है? तो भारी कार्बनिक खाद इसमें से बल्कि ऑर्गेनिक मैन्योर पूछ रहा है, तो नाइट सॉइल जो है ये होती है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। इसके बाद है स्वीट क्लोवर द्वारा कितना नाइट्रोजन स्थिरीकरण किया जाता है? तो स्वीट क्लोवर द्वारा जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण किया जाता है वो किया जाता है 120 किलोग्राम, ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। इसके बाद है इनमें से कौन सा निचली भूमि धान धान की खेती में प्रयोग किया जाता है? तो बीजीए का प्रयोग किया जाता है निचले क्षेत्रों के लिए। इसके बाद जैविक खेती में जैव उर्वरक होते हैं, तो जैविक खेती में जैव उर्वरक जो है पर्यावरण के अनुकूल होते हैं, वातावरणीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं और उत्पादन को बढ़ाते हैं, तो इसमें भी ऑप्शन डी करेक्ट होगा, उपरोक्त सभी। फिर है कोलिगो डिवाइन और बाइपोलरिस हैं, तो ये एक प्रकार के बायो हर्बिसाइड होते हैं, जैव शाकनाशी। फिर इनमें से कौन सा गैर चयनात्मक शाकनाशी है? तो जो बायोलोफास है इसका ये आंसर हो जाएगा। इसके बाद है जैविक खेती प्रोत्साहित करती है, तो जैविक खेती प्रोत्साहित करती है जैव उर्वरक के प्रयोग, ट्रांसजेनिक नहीं, ट्रांसजेनिक नहीं होगा, केवल इसमें हो जाएगा जैव उर्वरक का प्रयोग, ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा। इसके बाद है यूएसडीए में डी क्या है? तो डी का मतलब होता है यूनाइटेड डिपार्टमेंट, ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा सत्तावन नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला है अठावन नंबर की ऋषि खेती, होमा खेती और प्राकृतिक खेती किसके रूप में, किसके रूप हैं? तो ये जो है कार्बनिक खेती के रूप में है, ऑर्गेनिक फार्मिंग के, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। इसके बाद इनमें से कौन सा जैविक खेती में उपयोग नहीं किया जाता है? तो यूरिया का प्रयोग नहीं किया जाता है। और लास्ट क्वेश्चन है, भारत में जैविक खेती पर एनजीओ का पहला सम्मेलन सम्मेलन यानी A P I G A R द्वारा आयोजित किया गया था, तो इसका उत्तर हो जाएगा वर्धा में, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। तो इंटोमोलॉजी और एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स के पेपर का सोल्यूशन हो गया है, तो चैनल पर वो अपलोड है, तो आप वहां से जाकर देख सकते हैं। बाकी वीडियो चलो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपके आगे आने वाले जो पेपर हैं उसकी तैयारी करने के लिए आप हमारे चैनल से तैयारी कर सकते हैं, उसकी जो है वीडियोस प्लेलिस्ट अपलोड हैं।